सिवान इस समय होट स्पोर्ट की तौर पर देखा जा सकता है और वहीं कंडिशन यहां है जो चीन के वुवान का है अंतिम बैक्ती तक नहीं पहुँच पाता है राजीव गांधी हो या नेंदर मोदी यह कह रही है कि जून के अगर थर्ड वीक में भी अगर यह खुलता है तो भारत तबाह हो जाएगा नमस्कार मैं हुरिचा शर्मा स्वागते आपका हमारे खास कारिक्रम पंच नामा वेस्टेशन में कोरोना का कहर खत्म होने का नाम नहीं ले रहा है अगर भारत की बात करें तो आकड़े लगातार बट रहे हैं बिहार की बात करें तो 38 जिले में से 28 जिले कोरोना फ्री हैं लेकिन 10 जिलों में कोरोना का कहर बरकरार है 10 जिलो में अगर बात करें सीवान में तो 10 कोरोना पॉजिटिव मरीजों की संख्या पाई गई है उसके बाद आता है मुंगेर मुंगेर में 5 कोरोना पॉजिटिव मरीजों की संख्या है उसके बाद 3 पोजिशन पे गया जहां 5 कोरोना मरीजों की संख्या है पटना में भी पाँच, बेगु सराई में तीन, गुपाल गंज में तीन, नालंदा में दो, भागलपुर में एक, सारन में एक, लखी सराई में एक इन सब जिलों को अगर छुडा दे तो 28 जिले कोरोना फ्री है ये अच्छी खबर है कि 38 जिले में से 28 जिलों में कोरोना का कहर नहीं मिल रहा है लेकिन 10 जिले ऐसे हैं जो कोरोना के चपेट में हैं उनमें से भी हाट सीट जो कह सकते हैं, हाट स्पॉर्ट बोल सकते हैं कोरोना का कहर है जो काफी बढ़ रहा है वो है सीवान सीवान इस समय होट स्पॉर्ट की तौर पर देखा जा सकता है और वहीं कंडिशन यहां है जो चीन के वो आनका है इसे बीच अमेरिका ने एक बड़ा खुलासा कर दिया है दरसल अमेरिकन कंसल्टिंग फर्म की माने तो ऐसा खुलासा हुआ है ऐसी बाते की गई है जिसको सुनकर आप दातों तले उंगली दबा लेंगे अमेरिका का कहना है एक जून के तीसरे अगर स्टेज की बात करें जून के तीसरे हफते की बात करें तो उस समय कोरोना का कहर चरम पर होगा और उस समय कोरोना सबसे जादा कहरबर पाएगा, इसको लेकर अपडेट्स ये भी है, कि सितंबर तक भारत को अपना lockdown बढ़ाना पड़ेगा, तब ही हम कुरोना से बच पाएंगे, इन सबी मुद्दों पर बात करेंगे, सबी मुद्दों पर चर्चा होगी और आज उस वक्त हमारे साथ, हमारे एडिटर नचेफ नमन मिश्ट्रा जी है सर, जिस तरह से चौकाने वाले खुलासे हुए हैं अमेरिका के तरप से, कितना असर होगा इसका भारत पर? देखें, सबस्वरे बात में बता दो कि ये जो अमेरिका की एजेंसी है, इसने सार्क और अन्य जो वाइरसेस रहे हैं, इनको लेकर भी जो एपडेमिक हुई हैं, उन पर भी हम बार बार कहते हैं, ऐसा वाइरस आया था, इबोला जो कि साथ अपरिका में काफी तबाही मचाया था, उस पर भी इन्होंने डेटा चर्णिंग की थी, अब जो एजेंसी ने दावा किया है, और जो मॉडल इसने यूज किया है, जिसा कि हम कहते हैं, क्रिकेट में हम यूज करते हैं, डकवर्थ लूइस मेथड का, उसी तरीके से जॉन होपकिंग्स मॉडल एक जो है विस विद्धाले में, उस पर आधारी जो डेटा जनसंख्या का घनात्व, लोगों की पर कैपिटा इंकम, लोगों का जो जो दिन्चरिया है, जो सोचल बॉंडिंग है कि इस तरीके की है, मतलब कई जहां पर लोग बड़ा कमपैस्टनेट होते हैं, बड़े करीब रहते हैं, और कई देशों में लोग सोचल डिस्टेंसिंग मेंटेन करते हैं पहले से ही, तो जहां मेंटेन होता रहा है, वहां तो बहुत प्रॉब्लेम नहीं है, लेकिन भारत जैसे सगन जनसंख्या होले देश में जहां एक स्क्वाइर फूट में बहुत ज़्यादा लोग रहते हैं, इस स्थीती में जो डेटा अनलाइज करके निकाला गया है, यह बहुत डरावना है, हम बात कर रहे हैं, 14 मार्च को, 14 अप्रील को, कि खतम कर देंगे हम लोग डाउन, हम उसे स्टेज में नही बढ़ेगा, कितने कोई लोग सवाल पूछ रहे हैं, कि लोग डाउन कब खुलेगा, यह बता दीजिए, मैं आपको एक ही बात बोलूँगा, और आप समझे ही है, कि लोग डाउन कब खुलने वाला है, अगर लोग डाउन 14 या 15 या 25 को खुलने वाला होता, तो सरकार आपक कि मामला बहुत बिगड़ा हुआ है, सरकार अगर आपको, आप समझ सकते हैं भारत किस तरह का देश है, किस तरह की आर्थिक जो चलेजे से उनको हम झेलते हैं, खाद्यान हमारे हैं कैसे हैं, उन खाद्यानों को पहुंचाने के लिए लोगों तो कितना महनत करना पड़ता है, आपको पता है, हमारे हैं राषन डिस्टिबूटिंग सिस्टम किस तरह का कितनी पेचिदगी से बढ़ा हुआ है, अंतिम व्यक्ति तक नहीं पहुंच पाता है, राजीव गांधी हो या रेंदर मोदी, सभी ने इस बात को माना है, और आज जिन परिस्थितियों में हम हम ये बात कह रहे हैं कि लॉकडाउन खुल जाना चाहिए, हमें खुद से भी सवाल करना पड़ेगा, सरकार से बाद में कीजिएगा, कि तीन महीने का राषन जब सरकार दे रही है, वो सरकार जिसके पास पैसा नहीं है, आपको पता होगा कि लॉकडाउन से पहले ही भारत आर्थिक मंदी से बुजर रहा था, और जब तीन महीने सरकार हिम्मत करके आपको कहरे एक लीजिए, हरासन घर पे रही है, तो समझ लीजिए कि तीन महीने से ज़्यादा सरकार सोच कर चल रही है, कि ये जाएगा, अब हम वास्तविक बाते करते हैं, फैक्ट की बात करते ह हमने अलाइस किया था, हमने बताया था कि जो डॉट्स हैं, अलग-अलग वो कनेक करके क्या स्टोरी बन रही है, कितने दिन तक लॉगडाउन चल रहा है, छे महीने तक मैक्सिमम ये लॉगडाउन हमें दिख रहा है, जो स्थितिम है, हम किसी को ब्रहमित नहीं करना चाहते है, क्योंकि हमारे पास exact data नहीं है, हम जो अलग-अलग आकरे हमारे पास प्रस्तूत हो रहे हैं, और अमेरिका की agency ने जो दावा कर दिया है, इस पर चर्चा करने आज बैठे हैं, तो एक बात तो बिल्कुल पस्ट लग रही है, कि 14 तारीक को तो लॉगडाउन नहीं खुल बात हो रही थी कि अप्रिल के बाद मई में या मई के बाद जून में जुलाई में इन परस्तियों में कहीं खुल सकता है लोगडाउन, लेकिन यह जो एजनसी है, जिस आपने बहुत सही कहा, कि यह कह रही है कि जून के अगर थर्ड वीक में भी अगर यह खुलता है, तो भारत तबाह हो जाएगा, भारत को बचा नहीं पाएगा लोग, अब कह सकते हैं कि हम वहान से क्यों कंपेर कर रहे हैं सीवान को, हम यह नहीं कह रहे हैं कि लाखो लाख लोग प्रभावित हैं सीवान में, हम यह कह रहे हैं कि जिस तरह से चीन का एक घनतव है, एक अपना चेत्रफल है और उस रेशियो को अगर हम सीवान में इंप्लेमेंट करते हैं, तो एक्जक्ली फिट बैट रहा है, जितने लोग प्रभावित हैं, जिस तरह से लोग एक दूसरे को चेंड, हम पांच हजार लोग को भी अकर कोरोना हो तो रोख सकते हैं, अगर हमारे पास एक् को खुद नहीं पता है, टेस्टिंग किट्स नहीं थी, तो थैंक्स गॉड्स तू मिलिंडा गेट्स बिलिएट्स फाउंडेशन की उन्होंने चौदा हजार टेस्टिंग किट्स बिजवा दिया, नरेंजर मोझी जी नहीं भेजवाया, नितीस जी मांगते रहा गये, ऐसे पाउं पसार रहा है कोरोना, यह कोई नई बात नहीं है, यह पसार चुका था, जो चेंड रियक्षन की बात हम कर रहे थे, देखेंगे चीन में कैसे लोगों ने अपने आपको बीमारी से अलग किया, लोग एक दूसरे से मिले नहीं, बीमार लोगों को अलग रखा गया, ह हम अभी जिस स्टेज में है कोरोना के, हमें पता होना चाहिए कि exactly किसको है बिमारी, इन 28 जीलों की गरेंटी को लेगा, नितीस जीलेंगे, स्वास्ति भाग लेगा, वो स्वास्ति भाग जो मार्च तक में ट्वीट करके कहता है कि कोरोना कोई महामारी नहीं है, टेंसर मतल इंडिया कुछ नहीं होने वाला है, और वही स्वास्ति भाग लिखता है कि घर से निकल लिएगा, तो लाठी खाईएगा, मत निकल लिए, किसकी बात वो रोसा कर ले, कौन से एजेंसी पर, हाँ एक बाद जरूर मैं कहूंगा कि अमेरिका की जो एजेंसी है, वो दावा कर रही है, तो उगलत नहीं कर रही है, बहुत सोच समझ कर डेटा माइनिंग वो करते हैं, और डेटा चर्निंग की बात यह तो जिस मॉडल को लोग इंप्लिमेंट करके निसकर्स पर पहुंचे है कि सिप्तंबर तक भी भारत में लागू रहना चाहिए लॉकडाउन, मैं इस इसमें कौन को से डेटा इस्तेमिल की इंगें साफत आगें बता दूछ आपको कि जीया है, अन लोगों ने कितने लोगों को प्रभावित किया, अब समझ लिए कि यह नहीं हो रहा है कि कितने लोगों को हुआ है बस। उससे नहीं पादा चल रहा है। अगर 500,000 को भी ऐक देश में हो जाए तो यह जो डेटा माइनिंग कर रही है उसे हिसाब से नहीं रिप्लेक्ट कर रहे हैं कि पांच लाखों हो गया तो देश बरबाद हो जाएगा नहीं वहां यह देखा जा रहा है इसमें स्पेसिपिकली कि यह पांच लाख लोग कितने लोगों परभावित कर पा रहे हैं सोशल डिस्टंसिंग कितनी पॉलो हो रही है सेंट आइज बिल्कुल रिजल्ट निकल रहा है भगवान ने करें ऐसे रिजल्ट निकले और ऐसे स्थितियों तक पहुँचना परे लेकिन जो हाइड्रो क्लोरोक्वीन जो हम बार बार कल से कह रहे हैं इस दवा को निर्यात को लेकर भारत ने रोक लगाई थी और अब इंट्रनेशनल प्रेसर की वज़े से हमें पहुचाना पढ़ रहा है ब्राजील के प्रधान मंत्री इमोशनल करके मोदी जी को चाह रहे हैं कि कि क कि आनते हैं कि संजिवनी बुठील रहनमान जी कैसे आयते और वही काम नरunu पोड़ी लेको नरेंद्र मोदी इतने थी और मध्यागों भी पूछ सारे हमग्सी जूड़े हैं अगर अमुरीका हमारे से विआपारी किरें खत्म कर लेगा अगर भ्राजील हम आ सद्म भरजील और खास तर पर अमरीका जैसी एजेंस की जब इतनी बड़ी एजेंसी दावा कर रही है कि सेप्टेंबर तक लॉकडाउन भारत में लगा रहना चाहिए तो हमें अब इन विकल्पो पर चर्चा करनी चाहिए कि मैंने पहले भी साथ अब से बात के दोना कभी पंचनामा में य जिचा इसी तरह से जीने की आदत डालनी पड़ेगी आपको सोसल डिस्टेंसिंग और यह जो सब चीजे ठक यानुसी लगती है यह लगता है कि मतलब एक सब्द है तो सब्द पर मजी उसकी परिभासा पर जाईए जो वो कह रहा है वो सब्द उस पर जाईए सोसल डिस्ट परिंसिंग फॉलो करना ही पड़ेगा हमें परस्नल हाईजीन को फॉलो करना ही पड़ेगा और भारत जैसे दिस्ट में आप देख सकते हैं कि जब सॉड़कों पर बाटने लोग निकल रहे है रासन कैसे भीर लग जा रही है आप सोचिये कि इन में से अगर एक भी कोरोना क इसको सेंटाइज किये हैं क्या वो सेंटाइज करता है और मिक्मृ जो मेर्णे के साथे आटकरें कषबा रहा है क्या जो कि रशुबह कर रहा है की जो स्द्ध लगार दो सकता है कि हम आसे धागे वरुशे जिस धागे की यारेंटी नहीं है और हम ही नहीं संपील मानोता टीकी हुई है आज हम खुश इसलिए हो रहे हैं क्योंकि कुछ कुछ लोग के इम्म्यून सिस्टम बहुत स्ट्रॉंग है और बच जा रहे हैं तो मैं बता दू कि अगर बं भी गिरा था ना अब जापान में तो कई लोग बच गए थे तो क्या हम उस स्थिति में हैं कि हम यह चले कि भागते बुद की लंगोटी लेकर हम भागेंगे यहां है कि मैं फसा हुए हूँ आप फसे हुए हैं जीवित हैं यही आप आज का सत्य है अगर आप भागने के चक्कर पड़ जाते तो आपको पता है कि हम बार-बार यह बात कह रहे हैं कि दस में से तीन लोगों को को रोना संदिग्द हैं यह खुद सरकार कह रही है और आप क्रोंट पॉजिटिव तो हम यह कुछी बना लगते हैं खबर चलना लगती हैं कुछ जाहिल जैसे मीडिया कर्मी हमारे हैं जो खबरे चलना लगते हैं कि हम कोरॉना फ्री हो गए आपने कितने बाहर से लोगों को स्क्रीनिंग की और उसमें पोजिटिव नहीं मिला ये मुझे बताईए ये आकड़े सावजनिक कीजे ना जाच एजेंसियां अपने हिसाब से चीज़ चुपाती हैं जो सरकार हैं उनकी मजबूरियां हैं मोदी जी पहले दिन भी आकर बोल सकते थे कि दो तिन महीने के लिए त्यार रहा है जाम हैं कोई साधी की त्यारी कर रहा है कोई कुछ कर रहा है कोई प्लान बना रहा है अभी ऐसे नहीं हो सकता है हम भारती हैं हम बहुत तरह की आउधारनाओं से गरसित हैं मैं भावना जो धार्मिक भावनाएं हैं उनको भी आहत नहीं करना चाहता हूं हमें लगता है कि हम सब का सम्मान करते हैं प्रकृति की विजद करते हैं हम सब कुछ करते हैं लेकिन हम ही वो लोग हैं जो सड़कों के किनारे पहसाब करते हैं थूकते हैं गारियों में से हम ही वो लोग है जो अनफॉर्चुनेटली बात कहनी पड़ रहे हैं कि मेट्रोज में सिटीज में भी जाके कि हम वहां गंद फैलाते हैं, चाहे वो सोशल गंद हो, अब ये बातें बुरी लग सकती हैं, लेकिन बुरी लगनी भी चाहिए, चाहे सोशल पोलिटिकल हो या वास्तविक प्रेक्टिकल तौर पे गंदगी फैलानी हो, बिहारी लोगों को सिल्फ हाइजीन के बारे में नही पता था, और अब at cost of life हमें सीखना पड़ रहा है, ये बहुत दुखत है, ये इस तरह का है रिचाजी, अगर मैं समझाओ इसको कि कोई बच्चा पढ़ाई नहीं कर रहा हो पाच्वी क्लास तक, अब उसे सीधे आप कह दिए कि मेट्रिक निकालो बेटा, तुम सीधे टें पती और जो गवर्णर है, राजयपाल जो है, तो, तनख्वाह देने के पैसे ही नहीं रहेंगे, अब 30%, 100% तनख्वाह आपको रोकना पड़ेगा, और मैं बस यही मना रहा हूँ, संपुन मानवता के लिए, कि बिहार जो है, वो कोरोना से बहुत जल्दी निजात पाले, जितनी जल्दी हो सके, जल्दी तो लग नहीं रहा है कि मिलेगा, लेकिन फिर भी निजात पाले, क्योंकि बिहार, जैसे सिवान बिहार के लिए वोहान है, वैसे बिहार इस देश के लिए वोहान हो जाएगा, और उस स्थिति के लिए हम तयार नहीं है किसी भी तरीके से, आप समझ लिए में फिर उस बात को रिपीट करना चाहूंगे कि जब नरेंदर मोदी जी टेस्टिंग किट्स नहीं दे सकते हैं, उतना जितना मांगते हैं नितिजी, बेंटिलेटर्स नहीं हमार पास अब तक आए हैं, तो हम अपने ही देश में खुद थार्ड वर्ल कंट हमारी आउसकता पूरे देश को है, लेकिन हमें जब आउसकता पड़ती है, हम जब मजबूरियों में होते हैं, तो हमें छोड़ दिया है, तो यह बड़ी अपडेट सामने आई है, और जिस तरह से डेटा बेस बनाए गया है, अमेरिका के दूरा और जो खुलासा हुआ है, वो कहिना कहीं यह साबित करता है, हाइपोथेटिकल हो सकता है, लेकिन कहिना कहीं यह साबित भी करता है, कि लॉक्डाउन सितमबर तक बढ़ेगा, क्योंकि उनका कहना है, और जो डेटा बेस बनाए गया है, जो रिसर्च पेपर कहता है, वो कहिना कहीं कटाक्ष करता है, और ये बाते स्पोस्ट करता है कि जून के बाद यानि जून के तीसरे अगर सपता की बाद करें तो तीसरे हपता से कोरोना का कहर काफी बढ़ेगा और इसी कारण लॉक्डाउन भी बढ़ जाएगा तो सितंबर तक बाते की जा रही है अमेरिका के द्वारा वहराल भारत में प्रण भी देखना दिलचस्प होगा आपको क्या कुछ लगता है अमेरिका के इस दावे में आपको कितना दम दिखता है वो हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताए बने रहे हमारे साथ अगर आपको हमारा ये शो अच्छा लगता है पंच नामा विशिलेशन आपको बहु ओजे गो घंटी बाग उकरा बटन दबा देला से कुल सतीक और मारक ख़बर रुवा मुफ्त में मिल जए अगर रुवा पत्रकाजिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कल चाहता ने तो ज्वाइन बटन दबा दिए पेटियम नंबर नोटकली 9386816700 धन्यवाद